चैनल को सब्स्राइब करें वडियो को लाइक करें और शेयर करें नमस्कार मैं हूं जितेंदर सिंग चोहान और आप देख रहे हैं सावड़ा लाइव निउस यूट्यूब चैनल आज की ताजा खबरों के साथ एक बार फिर से हाजिर हूं डूंगर बुर्जिले के आसपुर 33 लंतरगत बंदकोडा गाओं में लाल शंकर पुत्र शंकरलाल बोई वाड नमर साथ ने साखवडा लाइव निउस चैनल के मध्यम से बताया कि 24 गंटे से मुसलादार बारिस की वज़े से उसके द्वारा बनाये के मकान का परकोटा दे गया है लाल शंकर ने बताया कि उसमें ओम लोन लेकर परकोटा वा मकान बनाया था COVID-19 वेश्विक महामारी की मार जेलरे लाल शंकर बोई ने प्रसासन से अपिल की है कि आर्थिक स्थिती और लाउकडाउन की वज़े से गर बेटे पेराउसकार होने की वज़े से वहलोन बरने में समर्थ नहीं है ऐसे में इस प्राकर्तिक आपदा ने उसकी मेहनत को द्वस्त किया है अतव प्रसासन यतासंभव सयोग करे इधर 24 गंटे से हो रही मुसलादार बारिस की वज़े से डुंगर पुर्चिले के सागवड़ तेसलंत कर गोरेशोर महादेव मंदीर के पास की नदी पर बने पूल पर एक फीट तक पानी बेहने लग गया लोगों ने बारिस बंद होने के बाद यहां पहुंच कर नजारे को अपने केमरे में केद किया देखिये पूरी रिपोर्ट आसपुर्ग शेत्र में सभी नदी नाले तलाब उफान पर दुंगर पुर्जिले के आसपुर्ग शेत्र में सनिवार साम बिजली की गड़गड़ा हट के साथ मुसलादार बारिस हुई खेडा के गमिला तलाब में रपट से उपर पानी बहने लगा खेडा पंचायत एवं संद्राइज गोलेज के परिसर में पानी बर गया साथ ही यातायत कई गंटों तक बादित हुआ लंबी कतारे लग गई पानी इतना तेज था कि कई यात्रियों का देनिक जीवन अस्त व्यस्त हो गया ग्यात रहे इसे पुर्व खेडा आसपूर के लोगों ने महाकाल से विंति की थी कि खेडा गाउव जलमग न हो जाए तो ऐसा ही हुआ अब फिर से लोग प्रातना कर रहे हैं कि प्रभू आपकी माया को वापस समेट लो जितनी जरुवती उससे भी जादा बारिस हुई है गाव खेडा द्वारा 21,000 बिली पत्र द्वारा गत दिनों महाकाल का अभिशेक भी किया गया था आसपूर से दिनिस सेवत की रिपोर्ट अब आपको अब बाई सब्सक्राइब नजरी आपको अब बढ़िया है पानी ज्यादा राद को ज्यादा बारिस हुई आज साड़े तिरा गंटे हो गए लगातर बारिस है पोई रुकने के संभावना है अब फुला पन तो लगनी रहे इसी के साथ हमें आग गया दीजी नमस्कार शीगर नहीं खवर लेकर राजी रहेंगी तब तक के लिए चैनल को सब्स्ट्राइब करें वीडियो को लाइक करें और शेयर करना नहीं बुलें धन्यवाद देखते रहें सागणा लाइब नियूस यूट्यूब चैनल